प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने आज चर्चा करने के लिए धन विशेष पर। ऐसे तो इस विषय पे मैंने कई सारे कार्यक्रम बना रखे हैं, लेकिन धन की स्थिति जिस तरह से होती जा रही है उस हिसाब से मैंने फिर से एक बार धनवान योग पर चर्चा करने के लिए उपस्थित हूं कि कौन-कौन सी परिस्थितियों में किसी भी जातक की जन्म कुंडली में धनवान योग बनता है, कैसे जाना जा सकता है कि जातक आजीवन धन से युक्त रहने वाला है या फिर अपने पैर पर खड़ा होकर के जातक धन कमाने वाला बनेगा। मैंने यहाँ पे एक चक्र भी बनाया है और उसके बारह सूत्र लिखे हैं जो क्रमशः किसी न किसी जन्म कुंडली में घटित होते देखे गए हैं और मैंने वही चीज लाने का आपके सामने प्रयत्न किया है जो मैंने सामने से घटित होते देखा है। सबसे पहले लग्नेश और धनेश का आपस में संबंध हो, इसको एक एक करके मैं आपको समझाते चलूं तो जन्म कुंडली का लग्न ये होता है और धन भाव ठीक दूसरा भाव होता है। तो अगर लग्न भाव के स्वामी यानी कि जो लग्नेश हैं आपके, वो जाकर के अगर जन्म कुंडली के दूसरे भाव में बैठ जाएं तो ये एक प्रकार का योग बन जाता है जिसे धनवान योग कहा जाता है। दूसरी बात कि बुध गुरु से अगर दृष्ट हो जाते हैं, जन्म कुंडली में बुध कहीं भी बैठे हों, जन्म कुंडली के बारहों भाव में से बुध कहीं बैठे हों, अगर वो गुरु से दृष्ट हो जाते हैं तो ये धनवान योग हो जाता है और ऐसी स्थिति में जातक धन का उच्च भोक्ता बन जाता है। उसके बाद धनेश और धन भाव शुभ ग्रहों से दृष्ट हो, यहां पे जो नंबर की राशि बन रही है आपके जन्म कुंडली में, यहां पे जो अंक लिखा हो तो वहां के इस वो उस नंबर की राशि के अधिपति हो जाएंगे। मान लीजिए यहां पे दो नंबर लिखा है, यानी कि आपके जन्म कुंडली में धनेश शुक्र होते हैं और वहां पे लिखी राशि वृषभ राशि होती है। तो अगर यहां पे कहीं से भी किसी शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ जाए, शुभ ग्रह कौन कौन से, या तो गुरु देख लें, या शुक्र स्वयं इस भाव में बैठ गए हों, या फिर शुक्र कहीं से इस भाव पे दृष्टि डाल रहे हों, या फिर पूर्ण चंद्र जो है वो शुभ ग्रह होता है तो पूर्ण चंद्रमा उनको देख ले रहा हो, या बुध देख ले रहे हो, तो ऐसी अगर स्थितियां बनती है तो जातक धनवान होता है। उसके बाद गुरु केंद्र या त्रिकोण में हो, आपकी जन्म कुंडली में गुरु या तो यहां बैठे हो, यहां बैठे हो, या यहां, या फिर यहां, यानी कि लग्न, चतुर्थ, सप्तम और दसम में बैठे हों, या फिर गुरु को यहां बैठा होना चाहिए या फिर यहां बैठा होना चाहिए। मतलब या तो केंद्र के चारों घरों में से किसी भी घर में बैठे हों, या फिर त्रिकोण में, पंचम भाव में या नवम भाव में। एक बात और बता देता हूं कि अगर गुरु लाभ भाव में भी बैठे हों और क्रमशः उनके साथ या तो लग्नेश बैठे हों या फिर धन भाव के स्वामी बैठे हों, ध्यान से समझिएगा, अगर गुरु लग्न में, चतुर्थ में, सप्तम में या दसम स्थान में बैठे हों, अन्यथा या तो फिर वो पंचम में बैठे हों या नवम भाव में बैठे हों, इन दोनों भावों में भी बैठ जाएं और क्रमशः केंद्र में बैठ जाएं तो ये जातक को धनवान बनाने के लिए काफी होते हैं। उसके बाद अगर जन्म कुंडली में गुरु एकादशवें भाव में बैठे हों और साथ ही साथ उनके साथ अगर केंद्र भाव के स्वामी यानी कि केंद्र नहीं लग्न के स्वामी अगर उनके साथ बैठ जाते हैं तो यह भी धनवान योग हो, हो जाता है। उसके बाद अगर गुरु एकादशवें भाव में बैठे हों और धन भाव के स्वामी भी उनके साथ स्थिति बना करके युति में बैठे हों, एक साथ बैठे हों, तो यह धनवान योग हो जाता है। फिर उसके बाद द्वितीयेश और धनेश उच्च के हों, यानी कि आपकी जन्म कुंडली के दूसरे भाव में, यहां पे जन्म कुंडली के दूसरे भाव के अधिपति अपने उच्च राशि में बैठे हों, जैसे मान लीजिए यहां पे दो नंबर लिखा है या पांच नंबर लिखा है, तो पांच नंबर की जब राशि बनेगी धन भाव में तो उसके अधिपति होते हैं सूर्य, और सूर्य जहीं जहां भी जन्म कुंडली में बैठे हों वो वहां पे एक नंबर लिखा हो, यानी कि सूर्य उच्च के होकर के बैठे हों। बस यही समझिए कि आपकी जन्म कुंडली के धन भाव के स्वामी अपने उच्च राशि में बैठे हों तो ऐसी स्थिति में यह धनवान योग हो जाता है। उसके बाद बात करते हैं लाभेश धन भाव में।
अब आते हैं प्रिय दर्शकों हैं।
जन्म कुंडली का एकादशवां भाव, जन्म कुंडली का एकादशवां भाव लाभ भाव कहा जाता है। अगर यहां का अधिपति आपकी जन्म कुंडली में यहां पे जो अंक लिखा है, इस अंक के अधिपति अगर अपने स्थान परिवर्तन के साथ यहां बैठ जाते हैं तो ये धनवान योग हो जाता है और ऐसी स्थिति में ये महाधनी योग बन जाता है और ऐसी स्थिति में जातक आजीवन धन धान्य और ऐश्वर्य से परिपूरित होता है। उसके बाद बात कर लेते हैं कि धनेश अपनी राशि में बैठे हों या फिर मित्र की राशि में बैठ जाते हों। अगर आपकी जन्म कुंडली में धन भाव में जो राशि बन रही हो, अगर उस राशि के अधिपति अपने ही राशि में बैठे हों, ये कैसे होगा? मान लीजिए कि धन भाव में तीन नंबर की राशि बन रही हो, आपकी जन्म कुंडली में तीन नंबर लिखा हो या पांच नंबर लिखा हो, छह नंबर, सात नंबर, कोई भी अंक लिखा हो, प्रायः सूर्य और चंद्रमा को छोड़ करके, क्योंकि ये दोनों ग्रह एक एक राशि के अधिपति होते हैं। तो इन दोनों के अलावे अगर मान लीजिए कोई भी यहां पे अंक लिखा हो तो उस अंक के अधिपति जो होते हैं वो अपने ही राशि में जाकर के जन्म कुंडली के किसी भी भाव में बैठे हों, तो ऐसी स्थिति में ये महाधनी योग होता है या फिर धनवान योग बन जाता है। या फिर अगर जन्म कुंडली के धन भाव के स्वामी अपने मित्र की राशि में बैठे हों, वो जहां बैठे हों उस राशि के अधिपति के साथ उनकी मित्रता का संबंध होता हो, वो एक दूसरे के मित्र होते हों, तो ऐसी स्थिति में भी धनवान योग घटित होता है और जातक जीवन पर्यंत धन धान्य से परिपूर्ण होता है। उसके बाद बात करते हैं गुरु चंद्रमा योग। अगर आपकी जन्म कुंडली में गुरु और चंद्रमा परस्पर केंद्र में बैठ जाएं, गुरु और चंद्रमा परस्पर केंद्र में बैठ जाएं, एक दूसरे से केंद्र में हो जाएं, या फिर वो त्रिकोण में एक साथ हो जाते हैं, या फिर वो एक दूसरे के साथ दृष्टि का संबंध बना लेते हैं। इसको कैसे समझना है मैं समझा देता हूं। गुरु चंद्रमा का योग, यानी कि ये दोनों एक दूसरे को या तो देख रहे हो, गुरु की पांचवी, सातवीं, नौवीं दृष्टि चंद्रमा पर हो, अब समझ गए होंगे आप, गुरु की पांचवी, सातवीं और नौवीं दृष्टि चंद्रमा पर पड़ती हो। उसके बाद या तो एक दूसरे को ये सातवीं दृष्टि से देख रहे हों, या फिर ये एक दूसरे से चौथे दसवें के संबंध में हो, तो भी ये योग बनता है। उसके बाद या तो फिर ये एक दूसरे के साथ युति में हो, युति कहने का मतलब है कि ये दोनों एक साथ बैठे हों, तब आपकी जन्म कुंडली में ये महाधनी योग बनता है या धनवान योग बन जाता है। गुरु मंगल एक साथ हो, जन्म कुंडली में मंगल कहीं भी बैठे हों, मंगल कहीं भी बैठे हों और गुरु भी उनके साथ यथावत स्थिति में बैठे हों, तो यह भी एक प्रकार का धनवान योग बन जाता है और ऐसी स्थिति में जातक महाधनी योग को लेकर के पैदा होता है। गुरु मंगल, गुरु है ज्ञान, गुरु है सुख और मंगल है पराक्रम। जब इन दोनों का संयोग हो जाएगा तो जातक धन से भरा हुआ हो जाएगा और धन तो उसके पास आते ही रहेंगे। उसके बाद चंद्रमा और मंगल लक्ष्मी योग बन जाता है। अगर जन्म कुंडली में आपके चंद्रमा और मंगल एक साथ बन बैठे हों, एक दूसरे के साथ दृष्टि का संबंध रखते हों, या एक दूसरे के साथ राशि का परिवर्तन कर रहे हों, क्रमशः चंद्रमा मंगल की राशि में और मंगल चंद्रमा की राशि में, अगर ऐसी स्थितियां बन जाती हैं तो ये महाधनी योग या धनवान योग हो जाता है। चंद्रमा और मंगल एक दूसरे को देख रहे हों, चंद्रमा और मंगल एक दूसरे के साथ बैठे हों, चंद्रमा और मंगल की एक दूसरे के साथ जो चौथे, सातवें और आठवें दृष्टि से मंगल चंद्रमा को देख रहे हों, तो ऐसी स्थिति में ये महाधनवान योग, महाधनी योग बना देता है। उसके बाद लग्नेश धन भाव में अगर बैठ जाए, अगर आपके जन्म कुंडली में लग्न भाव का स्वामी यानी कि यहां का स्वामी अगर एकादशवें भाव में बैठ जाए तो ये महाधनी योग हो जाता है या धनवान योग हो जाता है, क्योंकि लग्नेश कहां जाके बैठा, जन्म कुंडली के लाभ भाव में। वो जीवन पर्यंत जातक के व्यक्तित्व में ही लाभ समा देगा, जातक के व्यक्तित्व में ही लाभ का आगमन हो जाता है। और एक बात कि धनेश भाग्य भाव में चले जाएं, अगर जन्म कुंडली के दूसरे भाव में बन रही राशि के अधिपति अगर नवे भाव में चले जाएं तो निश्चित रूप से यह भी एक महान धनी योग हो जाता है, जिसे धनवान योग ही कहा जाता है। जन्म कुंडली में परस्पर धन भाव का जब विचार करना हो तो कभी भी उसको केंद्र में रख करके करिए या फिर लग-, धन भाव को देखिए और एकादशवें भाव को अवश्य देख लेना चाहिए। अगर धन से संबंधित समस्या हो रही है तो निश्चित रूप से जातक के धन भाव का विचार करना होगा और साथ ही साथ उसके लाभ भाव का भी विचार करना होगा। परस्पर इन दोनों को केंद्र में रख करके, इनको लग्न मान करके अगर हम जन्म कुंडली का फलादेश करेंगे तो शत प्रतिशत जातक के धन के बारे में विचार अच्छे तरीके से किया जा सकता है और उसका फलादेश बिल्कुल शत प्रतिशत सटीक होता है। ये पर, परस्पर मैंने आपको जो प्रिय दर्शकों बताई है बातें, ये जन्म कुंडली के धन और एकादशवें के बारे में बताई है। एकादशवें भाव के बारे में चर्चा करी है कि आपकी जन्म कुंडली में धन की स्थिति कैसी रहने वाली है। परस्पर ये जो बारहों सूत्र हैं वो मैंने आजमाए हैं, जन्म कुंडलियों पर घटित करा करके मैंने देखे हैं, तब जाकर के मैंने ये आपके सामने उपस्थित किया है। कुछ इसी तरह से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। आशा करते हैं आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगा होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, कल किसी और अन्य विषय के साथ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए क्षमा करिएगा, आज सवाल लेकर के नहीं आया था। मुझे पूरा भरोसा है आपको बुरा नहीं लगेगा। तब तक के लिए नमस्कार।